विद्यार्थियों, आज हम कक्षा 12 Hindi की पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग दो काव्यखंड के अध्याय छह में वर्णित रचनाएँ, पहली रचना जिसका शीर्षक है वसंत आया और दूसरी रचना जिसका शीर्षक है तोड़ो। इन रचनाओं के रचनाकार कवि रघुवीर सहाय का परिचय प्राप्त करने जा रहे हैं। कवि रघुवीर सहाय का जन्म उत्तर प्रदेश के लखनऊ में सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ। आइए इनका परिचय हम बिंदुवार प्राप्त करते हैं। रघुवीर सहाय का जन्म सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में उत्तर प्रदेश के लखनऊ नामक स्थान पर हुआ। रघुवीर सहाय का जन्म सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ। आपका जन्म स्थान लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। आपकी संपूर्ण शिक्षा लखनऊ में ही हुई। वहीं से उन्होंने उन्नीस सौ इक्यावन में अंग्रेजी साहित्य में एमए किया। रघुवीर सहाय की संपूर्ण शिक्षा लखनऊ में ही हुई और वहीं से आपने उन्नीस सौ इक्यावन में अंग्रेजी साहित्य में एमए किया। रघुवीर सहाय पेशे से पत्रकार थे। आरंभ में उन्होंने प्रतीक में सहायक संपादन, संपादक के रूप में कार्य किया। आपने, आप पेशे से पत्रकार थे और आरंभ में आपने प्रतीक में सहायक संपादक के रूप में काम किया। फिर वे आकाशवाणी के समाचार विभाग में रहे। आप पत्रकार थे, आपने प्रतीक में सहायक संपादक के रूप में कार्य किया, साथ ही साथ आपने आकाशवाणी के समाचार विभाग में भी कार्य किया है। कुछ समय तक वे हैदराबाद से प्रकाशित होने वाली पत्रिका कल्पना के संपादन से भी जुड़े रहे और कई वर्षों तक उन्होंने दिनमान का संपादन भी किया। पत्रिका कल्पना जो हैदराबाद से प्रकाशित होती थी, इस कल्पना पत्रिका के भी आपने संपादन का कार्य किया और कई वर्षों तक आपने दिनमान का भी संपादन कार्य किया है। रघुवीर सहाय नई कविता के कवि हैं। उनकी कुछ कविताएँ अज्ञेय द्वारा संपादित दूसरा सप्तक में संकलित है। उनकी कुछ ऐसी कविताएँ हैं जो अज्ञेय द्वारा संपादित दूसरा सप्तक है उसमें संकलित की गई है। दूसरे सप्तक के कवि रघुवीर सहाय, धर्मवीर भारती, नरेश मेहता, शमशेर बहादुर सिंह, भवानी प्रसाद मिश्र, शकुंतला माथुर व हरिनारायण व्यास हैं।
कविता के अलावा उन्होंने रचनात्मक और विवेचनात्मक गद्य भी लिखा है। आपने कविताओं के अलावा रचनात्मक और विवेचनात्मक गद्य की भी रचना की है। उनके काव्य संसार में आत्मपरक अनुभवों की जगह जनजीवन के अनुभवों की रचनात्मक अभिव्यक्ति अधिक है। उनके काव्य संसार में जनजीवन के अनुभवों की रचनात्मक अभिव्यक्ति अधिक है। उनके काव्य में हमें आत्मपरक अनुभव कम दिखाई पड़ते हैं, उसके बजाय उनके काव्य संसार में जनजीवन के अनुभवों की रचनात्मक अभिव्यक्ति अधिक दृष्टिगोचर होती है। वे व्यापक सामाजिक संदर्भों के निरीक्षण, अनुभव और बोध को कविता में व्यक्त करते हैं। उन्होंने अपने जीवन में जिस प्रकार के अलग-अलग अर्थों में सामाजिकता को देखा है, उस प्रकार सामाजिक संदर्भों को व्यापक अर्थों में वे व्यापक सामाजिक संदर्भों का निरीक्षण करते हैं और अपने जीवन के अनुभवों को शामिल करते हुए बोध को कविता में अभिव्यक्ति प्रदान करते हैं। रघुवीर सहाय ने काव्य रचना में अपनी पत्रकार दृष्टि का सृजनात्मक उपयोग किया है। जैसा कि वे एक पत्रकार के रूप में अपनी महत्वपूर्ण भूमिकाओं का निर्वहन करते रहे हैं, पत्रकार के रूप में रघुवीर सहाय ने अपनी काव्य रचनाओं में अपनी पत्रकार दृष्टि का भी सर्जनात्मक उपयोग किया है। वे मानते हैं कि अखबार की खबर के भीतर दबी और छिपी हुई ऐसी अनेक खबरें होती है जिनमें मानवीय पीड़ा छिपी रह जाती है। उस छिपी हुई मानवीय पीड़ा की अभिव्यक्ति करना ही कविता का दायित्व है। कवि का मानना है कि अखबार में छपी हुई बहुत सारी खबरें ऐसी होती है कि उन खबरों के माध्यम से मानवीय पीड़ा की सशक्त अभिव्यक्ति नहीं हो पाती है। मानवीय पीड़ा की सशक्त और मार्मिक अभिव्यक्ति करने के लिए कवि कविता को प्रमुख साधन के रूप में मानते हैं और वे ऐसा कहते हैं कि अखबार की खबर के भीतर दबी और छिपी हुई ऐसी अनेक खबरें होती है जिनमें मानवीय पीड़ा छिपी रह जाती है। उस मानवीय पीड़ा की अभिव्यक्ति ठीक प्रकार से नहीं हो पाती है। उस मानवीय पीड़ा की अभिव्यक्ति को कविता ही प्रमुख रूप से और प्रभावशाली तरीके से अभिव्यक्त कर सकती है। इस प्रकार उस छिपी हुई मानवीय पीड़ा की अभिव्यक्ति करना कविता का दायित्व है। इस काव्य दृष्टि के अनुरूप ही उन्होंने अपनी नई काव्य भाषा का विकास किया है और इसी दृष्टि को ध्यान में रखते हुए उन्होंने अपनी काव्य भाषा का विकास करते हुए काव्य रचनाओं में अपने हृदय की भावनाओं को अभिव्यक्त किया है। सामाजिक संदर्भों में मानवीय पीड़ा को मुखरता से उन्होंने अपनी रचनाओं में स्थान प्रदान किया है।
वे अनावश्यक शब्दों के प्रयोग से प्रयासपूर्वक बचते हैं। यथासंभव कम से कम और शब्दों को मितव्ययता मितव्ययता से बरतते हैं। वे अनावश्यक शब्दों को, अनावश्यक शब्दों के प्रयोग से प्रयासपूर्वक बचते हैं। भयाक्रांत अनुभव की आवेग रहित अभिव्यक्ति उनकी कविता की प्रमुख विशेषता मानी जाती है। उनकी कविता की प्रमुख यह विशेषता है कि उनकी कविताओं में भयाक्रांत अनुभव की आवेग रहित अभिव्यक्ति हमें देखने को मिलती है। रघुवीर सहाय ने मुक्त छंद के साथ साथ छंद में भी काव्य रचना की है। उन्होंने मुक्त छंद के साथ साथ छंद में भी काव्य रचनाएं की है। जीवन, जीवनानुभवों की अभिव्यक्ति के लिए वे कविता की संरचना में कथा या वृत्तांत का उपयोग भी करते हैं। अपने जीवन के अनुभवों को अभिव्यक्त करने के लिए वे कविता में कथा का और वृत्तांत का भी उपयोग करते हैं। कथा का उपयोग करते हैं, वृत्तांत का उपयोग करते हैं अपने जीवन के अनुभवों की अभिव्यक्ति करने के लिए। जीवनानुभवों की अभिव्यक्ति के लिए वे कविता की संरचना में कथा या वृत्तांत का उपयोग करते हैं। उनकी प्रमुख काव्य कृतियां इस प्रकार से हैं। सीढ़ियों पर धूप में, आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो और लोग भूल गए हैं, ये उनकी प्रमुख काव्य कृतियां हैं। छह खंडों में रघुवीर सहाय रचनावली प्रकाशित हुई है, जिसमें उनकी लगभग सभी रचनाएं संग्रहीत है। रघुवीर सहाय रचनावली का छह खंडों में प्रकाशन हुआ है और उसमें लगभग उनकी सभी रचनाओं को संग्रहित किया गया है। लोग भूल गए हैं काव्य संग्रह पर उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ। उनकी रचना लोग भूल गए हैं इस काव्य संग्रह पर उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आपका निधन सन 1990 ईस्वी में हुआ। वसंत आया कविता के बारे में कुछ चर्चा कर रहे हैं। वसंत आया कविता कहती है कि आज मनुष्य का प्रकृति से रिश्ता टूट गया है। कवि रघुवीर सहाय द्वारा रचित कविता जिसका शीर्षक है वसंत आया, इस कविता में कवि कहते हैं कि आज मनुष्य का प्रकृति से रिश्ता टूट गया है। वसंत ऋतु का आना अब अनुभव करने के बजाय कैलेंडर से जाना जाता है।
अब लोग अनुभव नहीं करते कि वसंत ऋतु आ गई है, वरन अनुभव के बजाय लोग कैलेंडर में देखकर पता करते हैं कि वसंत ऋतु आ गई है। ऋतुओं में परिवर्तन पहले की तरह ही स्वभावतः घटित होता रहते है, रहा है, घटित हो रहा है। ऋतुओं में परिवर्तन पहले की तरह ही स्वभावतः घटित होते रहते हैं। पत्ते झड़ते हैं, कोपलें फूटती है, हवा बहती है, ढाक के जंगल दहकते से दिखाई पड़ते हैं, कोमल भ्रमर अपनी मस्ती में झूमते हैं, पर हमारी निगाह उन पर नहीं जाती और हम प्रकृति में होने वाले इन अनुभवों और परिवर्तनों व बदलाव से पूरी तरह से निरपेक्ष बने रहते हैं। वास्तव में कवि ने आज के मनुष्य की आधुनिक जीवन शैली पर इस कविता के माध्यम से व्यंग्य किया है। इस कविता की भाषा में जीवन की विडंबना छिपी हुई है और साथ ही साथ प्रकृति से अंतरंगता को व्यक्त करने के लिए कवि ने देशज, तद्भव शब्दों और क्रियाओं का भरपूर प्रयोग किया है। यदि इस कविता की शिल्प शैली की बात की जाए तो इस कविता में कवि ने प्रकृति से अंतरंगता को व्यक्त करने के लिए कवि ने देशज यानी तद्भव शब्दों को और क्रियाओं का भरपूर प्रयोग किया है। अशोक, मदन महीना, पंचमी, नंदन वन जैसे परंपरा में रचे बसे जीवनानुभवों की भाषा ने इस कविता को आधुनिकता के सामने एक चुनौती की तरह खड़ा कर दिया है। अशोक का वृक्ष, मदन महीना, बसंत पंचमी और मदन महीना, बसंत का महीना, बसंत ऋतु, पंचमी, नंदनवन, इंद्र कानन, इंद्र का वन, आनंद प्रदान करने वाला वन, नंदनवन जैसे परंपरा में रचे बसे जीवनानुभवों, जीवन के अनुभवों की भाषा ने इस कविता को आधुनिकता के सामने एक चुनौती की तरह खड़ा कर दिया है। कविता में बिंबों और प्रतीकों का भी सुंदर प्रयोग हुआ है। इस कविता में कवि ने बिंबों का और प्रतीकों का बहुत ही सुंदर प्रयोग किया है। तोड़ो कविता के बारे में कुछ चर्चा कर लेते हैं। तोड़ो कविता के रचनाकार रघुवीर सहाय हैं। रघुवीर सहाय तोड़ो कविता में सृजन हेतु भूमि तैयार करने के लिए भूमिका बनाते हैं। तोड़ो उद्बोधन पर कविता है। इसमें कवि सृजन हेतु भूमि को तैयार करने के लिए चट्टाने, ऊसर और बंजर को तोड़ने का आह्वान करता है। तोड़ो कविता में ये कवि ये कहता है कि सृजन हेतु भूमि को तैयार किया जाए और भूमि को तैयार करने के लिए चट्टानों को तोड़ा जाए, ऊसर और बंजर को तोड़ करके उपजाऊ भूमि में बदला जाए। इस प्रकार से वह उपजाऊ भूमि में अनुपजाऊ भूमि को बदलने का आह्वान करता है। परती को खेत में बदलना सृजन की आरंभिक परंतु अत्यंत महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। ऐसी धरती जो परती पड़ी हुई है, जिस पर किसी प्रकार की खेती नहीं हो रही है, इस प्रकार परती भूमि को भी खेत में बदलना, उपजाऊ भूमि में बदलना सृजन की आरंभिक परंतु अत्यंत महत्वपूर्ण प्रक्रिया कवि मानते हैं। यहाँ कवि विध्वंस के लिए नहीं उकसाता। इस कविता के माध्यम से कवि विध्वंस के लिए नहीं उकसाता, वरन सृजन के लिए प्रेरित करता है। सृजन की प्रेरणा इस कविता के माध्यम से कवि देता है। अनुपजाऊ बंजर भूमि को, परती भूमि को उपजाऊ भूमि में बदलकर सृजन की ओर अग्रसर करने का भाव इस कविता के माध्यम से कवि ने अभिव्यक्त किया है। कविता का ऊपरी ढांचा सरल प्रतीत होता है, परंतु प्रकृति से मन की तुलना करते हुए कवि ने इसको नया आयाम दिया है। कविता सामान्य तौर पर देखने में बहुत सरल सी प्रतीत होती है। कविता का ऊपरी ढांचा भी बहुत सरल सा प्रतीत होता है, परंतु प्रकृति से मन की तुलना करते हुए कवि ने इसको एक नया आयाम दिया है। यह बंजर प्रकृति में है तो मानव मन में भी है। कवि कहते हैं कि बंजर होना, धरती का बंजर होना यदि प्रकृति में शामिल है तो मानव मन में भी इस प्रकार का भाव पाया जा सकता है। मानव मन में भी ऊब हो सकती है, खीज हो सकती है, इस प्रकार का उबाऊपन हो सकता है, निराशा का भाव हो सकता है। कवि मन में व्याप्त ऊब तथा खीज को भी तोड़ने की बात करता है, अर्थात उसे भी उर्वर बनाने की, उसे भी उपजाऊ बनाने की, उसे उसे भी सृजनात्मकता का भाव देने की बात कवि करता है। मन के भीतर की ऊब सृजन में बाधक होती है। कवि कहते हैं कि मन के भीतर यदि ऊब रहेगी तो सृजन में, में बाधकता उत्पन्न होगी, सृजन हो ही नहीं पाएगा। मन के अंदर आशा, उत्साह और उमंग का भाव होगा, जिससे कि सृजन का भाव भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से बन पड़ेगा। इस प्रकार कवि कहते हैं कि मन के भीतर की ऊब सृजन में बाधक है। कवि सृजन का आकांक्षी है, इसलिए उसको भी दूर करने की बात करता है। कवि कहता है कि मन के भीतर की ऊब को दूर दूर कर दिया जाना चाहिए। मन के भीतर आशा, उत्साह, उमंग का संचार करना करना चाहिए। मन के भीतर की दूब को, मन के भीतर की खीज को पूरी तरह से दूर कर देना चाहिए। इसलिए कवि मन के बारे में प्रश्न उठाकर आगे बढ़ जाता है। इससे कविता का अर्थ विस्तार होता है। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने कवि साहित्यकार रघुवीर सहाय का परिचय प्राप्त किया है, इनके व्यक्तित्व को जाना है, इनके कृतित्व को जाना है। अगले वीडियो में हम साहित्यकार कवि रघुवीर सहाय द्वारा रचित रचना जिसका शीर्षक है वसंत आया का अध्ययन करेंगे। इससे संबंधित वीडियो लेकर हम शीघ्र ही आपके समक्ष उपस्थित होंगे। तब तक नमस्कार।